अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान सना नूर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम Zindagi Ek Safar. नाज़रीन, आज भी हमारे साथ हमारी मेहमान आयशा रशीद मौजूद हैं जो कि Victorious Women of Pakistan Organisation की फाउंडर हैं। तो चलते हैं अपने मेहमान की तरफ। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आयशा आप?
वालेकुम अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं?
अल्लाह का शुक्र है। आयशा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमारे प्रोग्राम में आई और आपने अपना कीमती वक्त हमारे लिए निकाला।
जज़ाकल्लाह।
आयशा, यहाँ से सवाल शुरू करूँगी कि अक्सर लोग ऐसे होते हैं कि जो अपनी ज़ात को ही और मतलब अपनी ही ज़ात में रहते हैं, उसी को अहमियत देते हैं, तो ऐसे लोगों के बारे में क्या ख़याल है आपका?
ऐसे लोगों के बारे में मेरा ख़्याल ये है कि एक तरह से वो सही भी हैं और एक तरह से गलत भी हैं।
हम्म।
सही किस तरह है कि वो अपनी ज़ाती ज़िंदगी पे तवज्जो दे रहे हैं जो उनके लिए बहुत अच्छा है, उनकी फैमिलीज़ के लिए अच्छा है कि वो किसी की ज़ाती ज़िंदगी में दख़ल अंदाज़ी नहीं कर रहे, पर्सनल लाइफ में इंटरफेयर नहीं कर रहे।
हम्म। हम्म।
आगे क्या हो रहा है मतलब ज़ाती ज़िंदगियों में किसी की भी पर्सनल लाइफ या पर्सनल रिलेशनशिप्स में क्या हो रहा है, उनका इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है।
हम्म।
तो ये चीज़ अच्छी है।
हम्म।
बट ये चीज़ उनकी गलत भी है कि अगर कोई बीमार है, कोई तकलीफ़ में है, वो फिर भी उसको नज़रअंदाज़ कर रहे हैं, अपनी ज़ाती ज़िंदगी पे ही तवज्जो दे रहे हैं कि हम इसकी मदद करेंगे तो हम हमें कौन देखेगा, हम इसके ऊपर ख़र्च करेंगे तो हमारा कौन करेगा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो ये चीज़ें जो है फिर गलत भी हैं और इसको सेल्फिश भी कहेंगे।
मतलब दो कैटेगरी के लोग हैं।
दो कैटेगरी के लोग हैं।
हाँ।
एक होता है कि आप किसी की ज़ातियात से आपको कोई मतलब नहीं है, किसी के ऊपर किसी के ऊपर कीचड़ उछालना, इस सब चीज़ों से आपको कोई मतलब नहीं है।
हाँ। हम्म।
बट एक होते हैं कि किसी को तकलीफ़ में देख के बिल्कुल नज़रअंदाज कर देना और अपना सोचना, तो ये दो तरह के लोग होते हैं।
हम्म हम्म। बिल्कुल। सही बात है।
हम्म।
आयशा, मुझे ये बताइए कि हमारा जो लिबास होता है, हमारा बात करने का जो अंदाज़ होता है, वो हमारी शख्सियत को बहुत उभारता है। तो आप क्या कहेंगी कि हमारे माशरे में इसके लिए क्या गौर फ़िक्र होना चाहिए?
देखिए, जब आप एजुकेट है ना और एक आप एजुकेटेड माशरे से बिलोंग करते हैं तो आपके साथ आपकी तहज़ीब, आपका लिबास, आपका टॉकिंग स्टाइल, आपके एटिकेट्स, आपके डिसिप्लिन सब मैटर करते हैं।
हम्म। हम्म।
क्योंकि आप जिस लिबास में जाएंगे सबसे पहले क्या होता है कि आपके बोलने से पहले आपको देख के जज किया जाता है। आप ये कितना भी किसी को बोल देंगे ना कि आप किसी की शख्सियत को देख के जज नहीं करें, शख्सियत तो होती ही इसीलिए कि आपको देख के पहचान की जाए कि यार ये इस ड्रेसिंग का, इस लुक्स का इंसान है और इस तरीके, इस तौर तरीके से इसकी चाल चलन है, ये तो नेचुरल है।
बिल्कुल। हम्म। मतलब यहाँ पे एक मुहावरा भी है कि इंसान की जो शख्सियत है उसकी ज़बान में छुपी हुई है।
ज़बान में छुपी हुई है वो तो आ, कभी आपके साथ ऐसा हो कि आपको सिर्फ बंदा देखेगा या बंदी देखेगी, बट आपका उससे कोई बात करने का ताल्लुक उस टाइम नहीं बनेगा, ताल्लुक देर से बनता है।
हम्म। हाँ, सही। जी।
तो एक तरह से आपके रहन सहन लिबास पे भी गौर फिक्र होना चाहिए, लेकिन जब आप बैठे माशरे में तो आपके एटिकेट्स होने चाहिए, क्योंकि जब आप बोलते हैं तो साथ साथ आपकी बॉडी लैंग्वेज भी बोलती है।
हम्म।
बॉडी लैंग्वेज किस तरह की है, आप किस तरह बैठे हैं, किस तरह आप अपने बॉडी को शो कर रहे हैं बात करते हुए, ये सब चीज़ें मैटर करती हैं, जिसको हमें अपने माशरे में जो है ना बहुत, क्योंकि आप किसी भी फील्ड से बिलोंग करते हैं ना, आपके अंदर एटिकेट्स नहीं हो ना तो आप मज़ेदार इंसान ही नहीं हैं।
एग्जैक्टली। हम्म। बिल्कुल ऐसे ही।
चाहे आप आप एक होस्ट हैं, ठीक है, आप एंकर हैं, आप अपने प्रोफेशन से बिलोंग करती हैं, ठीक है।
हम्म।
अब आपके ऊपर क्या चीज़ें लागू होती हैं कि आप जिस जगह से बिलोंग करती हैं आप उस जगह को किस तरह रिप्रेजेंट कर रही हैं, ठीक है।
हम्म। बिल्कुल ऐसे ही।
ये जगह कब जाए, मतलब ये जो स्टूडियो है ये किस तरह रिप्रेजेंट होगा कि यहाँ के लोग कैसे हैं। ये जगह तो एक आप लोग आके इस जगह को बनाएंगे और आप लोगों के एटिकेट से ये जगह का नाम होगा।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
आप लोगों के एटिकेट्स नहीं होंगे, आप लोगों के डिसिप्लिन्स नहीं होंगे, मतलब तो वो जगह का नाम तो खुद ब खुद ख़राब होगा, ठीक है।
बिल्कुल।
तो माशरा जो होता है या कोई जगह जो होती है वो हमसे बनती है। मैं जिस जगह से बिलोंग करती हूँ ना तो वहाँ पे ये देखा जाएगा कि किस तरह के लोग आयशा से मिलते हैं, किस आयशा का खुद किस तरह का रहन सहन है, आयशा खुद किस तरह से लोगों से बात करती है।
हम्म। हम्म।
तो ये चीज़ें हम पे बहुत असर करती हैं और हम माशरे को बनाते हैं।
हम्म। मतलब अपनी शख्सियत को ग्रूम करना आपके हाथ में है।
ग्रूम करना हमारे हाथ में और ग्रूम करना लाजमी भी है।
हम्म।
सिर्फ आपने कपड़े पहन के जाके कहीं पे नहीं बैठ जाना है, आपके अंदर एटिकेट्स होने चाहिए।
बिल्कुल।
और एटिकेट्स तो मैं कहती हूँ होना लाजमी है, क्योंकि ये जो चीज़ होती है ना ये बहुत खूबसूरत होती है।
हम्म। जी।
तो मैं इस चीज़ को बहुत पसंद करती हूँ। और मैं जो अगर कोई लेम जोक्स होंगे, कोई लेम बात होगी तो मुझे फ़ौरन अच्छी नहीं लगती महफिल के लिहाज से।
हम्म। हम्म।
मैं अगर भरी महफिल में बैठी हुई हूँ या कहीं मीटिंग में बैठी हुई हूँ या कहीं कॉन्फ्रेंस में बैठी हुई हूँ या कहीं डिबेट्स में हूँ, तो मुझे फ़ौरन जो है ना लेम जोक्स या कोई ओवर बात अट्रैक्ट नहीं करती।
हम्म। हम्म। मतलब जगह के लिहाज से बात करनी चाहिए।
जगह के लिहाज से नहीं, आपकी खुद की शख्सियत ऐसी होनी चाहिए। आप घर में जो है ना वो तो आप नेचुरल हैं, बट आप जब बाहर निकलते हैं ना तो आपके साथ एटिकेट्स निकलते हैं।
हम्म। बिल्कुल ऐसे ही।
क्यों? क्योंकि आपको लोग देख के फिर जज करते हैं। घर वालों के साथ तो आप अपनी फैमिलीज, बच्चों, बीवी, शौहर, मर्द, बाप, दादा दादी, चचा चची सब जो हैं ये आपके फैमिली मेम्बर्स हैं, इनके साथ आप हंसी मजाक करें, जो कुछ भी करें, उसमें भी क्या है कि वो भी अपनी इज्जत करवाएं, हम भी अपनी इज्जत करें, ठीक है, दोनों तरफ से है।
हम्म। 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 बिल्कुल ऐसे।
लेकिन जब हम बाहर जाते हैं ना तो वहाँ पे सिर्फ एक ही कानून लागू होता है कि हम जैसा इंसान को ट्रीट करेंगे वो पलट के हमारे साथ वैसी रवैया दिखाएगा।
बिल्कुल। अच्छा, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि जो पर्सनैलिटी वाइज, लुकिंग वाइज बड़े अच्छे लगते हैं, लेकिन जब वो गुफ्तगू शुरू करते हैं तो वहीं पे पता चल जाता है कि वो किस टाइप के हैं।
तो बिल्कुल मैंने क्या कहा कि आपने खाली कपड़े पहन के मत बैठ जाना, आपके एटिकेट्स होने चाहिए।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
और एटिकेट्स को मैंने दोबारा कहा कि वो बहुत खूबसूरत चीज़ है।
बिल्कुल ऐसे ही। हम्म।
क्यों? क्योंकि आप अपने हुस्न अखलाक से पहचाने जाते हैं। यार आपने एक दफ़ा बात करी, अगर आप एटीट्यूड दिखा रहे हैं, आप ईगो दिखा रहे हैं, अक्सर ये जनरेशन कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, अभी इन्होंने कुछ भी किया नहीं है, पर आगे से बोलेंगे मैं, मुझ में बहुत एटीट्यूड है, मैं क्यों इससे बात करूं।
हम्म। हम्म।
भैया आप कुछ बन जाओ। और आप एक बात याद रखना, जो माने हुए कामयाब लोग होते हैं ना, उनमें ना एटीट्यूड होता है ना ईगो होती है।
हम्म। बिल्कुल।
ये उनको पता है कि हमें किस तरह टीम लेके चलनी है, और ऐसे ही लोग लीडर बनते हैं।
बैलेंस में लेके चलते हैं हर चीज। मूव करना। हम्म। बिल्कुल ऐसे ही।
क्योंकि यार आप अगर एटीट्यूड दिखाओगे, आपका बिहेवियर अच्छा नहीं होगा, आप लोगों के साथ तौर तरीके से बात नहीं करोगे, अमीरी गरीबी का फ़र्क रखोगे, मज़ा क्या, बिल्कुल आप बिल्कुल थर्ड क्लास पर्सनैलिटी हो, दोबारा मिलने की ख्वाहिश नहीं है।
हम्म। ऐसे ही। हम्म।
सीरियसली आप कितने भी बड़े लैंडलॉर्ड हो ना, कुछ भी हो, एक दफ़ा जो मज़ा ख़राब हो ना, दूसरी दफ़ा बंदे, first impression is the last impression.
हम्म। हम्म।
ये सच है,
बिल्कुल।
ये बात बिल्कुल सच है।
सही।
और कहते हैं ना, Knowledge is power, तो तालीम जो है आपकी पावर है फिर, लेकिन उसके बाद पावर is power, मतलब जो ताकत आपके पास है ना, उसका अगर आप सही इस्तेमाल करते हैं तो फिर वो एक मज़ीद अलग पावर है,
बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि Knowledge के बाद पावर है और पावर के बाद पावर है।
बिल्कुल ऐसे ही।
क्योंकि आपने तालीम हासिल की, इल्म हासिल किया, तरबियत हासिल की, आपके पास पावर आ गई। अब आप उस पावर का किस तरह इस्तेमाल करेंगे वो आपके हाथ में।
हम्म। अच्छा अच्छा, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनका मतलब बिहेवियर, एटीट्यूड जो है वो बाहर बड़ा अच्छा होता है, मतलब शायद दिखाने के लिए करते हैं, बट घर वालों के साथ उनका बिहेवियर अच्छे नहीं होते। तो ये भी एक पर्सनैलिटी को ग्रूमिंग करने का हिस्सा है या उनकी पर्सनैलिटी डाउन होती है ऐसे?
डाउन होती है।
जी, इन लोगों के बारे में क्या कहेंगे आप?
इन लोगों की पर्सनैलिटी डाउन किस तरह का होती है? आप बाहर हैं, आप घर में आए, आपने अपने घर वालों के साथ बिहेवियर ख़राब रखा, आपको क्या लगता है कि वो घर वाले कभी ना कभी अपना मुंह नहीं खोलेंगे?
हम्म। हम्म। सही।
या कभी ना कभी वो तौर तरीके जो आप घर में आके अपने बच्चों के साथ, बीवी के साथ या शौहर के साथ या अपने पेरेंट्स के साथ इस्तेमाल कर रहे हैं जिस बिहेवियर का, क्या वो उसका रिटेलिएट नहीं करेंगे?
हम्म। हम्म।
क्या वो बदतहजीबी नहीं सीखेंगे? क्या वो लोगों के साथ वो वही सुलूक नहीं करेंगे?
बिल्कुल ऐसे ही। हम्म।
तो आप कहीं ना कहीं जाके जलील ज़रूर होंगे।
सही बात है।
श्योरिटी से कह रही हूँ मैं कि ऐसे लोगों का कोई मुकाम नहीं होता।
हम्म।
अगर आप मुझसे कोई बहुत अच्छे से मिल रहा है ना और उसकी फैमिली ने बोल दिया कि ये बिल्कुल तहजीब नहीं है, इसके लाइफ स्टाइल बिल्कुल चीप है, इसका टॉकिंग स्टाइल बिल्कुल चीप है, मेरा दिल ही नहीं करेगा उससे बात करने का।
हम्म। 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 सही बात है।
और ये बातें छुपती नहीं हैं, क्योंकि आप जब फैमिली के साथ बैठे हुए होते हैं ना, तो लोग आपको आपकी फैमिली के साथ जज कर रहे होते हैं कि ये अपनी फैमिली, आप जितना अच्छा अपनी वाइफ के साथ होगी, जितनी अच्छी आपकी वाइफ आपके साथ होगी, जितना अच्छा बिहेवियर पेरेंट्स का बच्चों के साथ होगा, बच्चों का पेरेंट्स के साथ होगा, आपका पेरेंट्स के साथ होगा, ये चीज़ें जो है ना लोग आगे जाके डिस्कस करते हैं।
सही। हम्म। बिल्कुल ऐसा ही है।
अगर आप अच्छे हैं तो बोलते हैं बहुत ताबेदार हैं, आप मिसबिहेव करते हैं ना तो फिर वो बेकार इंसान है, इसका अपने लोगों के साथ अच्छा रवैया नहीं है, इस, हम कैसे इस पे भरोसा करें।
हम्म।
और लिटरली ऐसे लोगों पे भरोसा नहीं किया जाता फिर, क्योंकि जो अपनों के साथ अच्छे नहीं है वो गैरों के साथ क्या अच्छे होंगे।
बिल्कुल ऐसे ही। बिल्कुल, वो एक दिखावा होता है जो नजर आ जाता है।
बिल्कुल।
आयशा, मुझे ये बताइए कि एक कामयाब अ, जो ज़िंदगी होती है वो आपकी नज़र में क्या है, और हमारे मुल्क में आप मतलब ये नज़र नहीं आती है, तो इस सिलसिले में क्या कहेंगी?
हमारे मुल्क में नज़र आती किस तरह नहीं है, क्योंकि दिखाई नहीं जाती, कामयाबी दिखाई नहीं जाती।
हम्म।
एक तरफ अगर अच्छाई दिखाते हैं तो दूसरे दिन उसकी बुराई भी दिखा देते हैं।
हम्म।
ठीक है, अगर कोई अच्छा
तो इसमें कसूर किसका है?
कसूर अगर अगर आप मीडिया लेवल पे देखा जाए तो मीडिया का ही कसूर है,
हम्म। अच्छा। हम्म।
क्योंकि आप जब किसी इंसान को ऊपर उठाते हैं तो आप उसको चंद वक्त के बाद नीचे पटक भी देते हैं।
हम्म।
क्यों?
बिल्कुल।
आप लोगों ने क्या ये बाहर देखा कि किसी ने बिल गेट्स को इंटरनेशनल मीडिया ने उठाया तो कभी उसको पटकते हुए दिखाया?
हम्म। बिल्कुल।
उसको हिडन कर देते हैं, उसकी वीकनेस को हिडन कर देते हैं। बशर्त ये कि जब तक यार आप उसको उस वक्त तक बर्बाद ना करो, नाकाम ना करो, जब तक उसने कोई वाकई इलीगल काम ना किया हो।
हम्म।
यार वो आपके नेशन के लिए काम कर रहा है, वो अपनी फैमिली के लिए इज्जत का बाइस बना, और फिर आपने उसको चंद वक्त बाद आपने उसको बदनाम कर दिया, बर्बाद कर दिया।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
या अक्सर ऐसा होता है कि उस झूठे केसेस उसके ऊपर आ जाते हैं, या इसने मेरे साथ ऐसा किया वैसा किया।
बिल्कुल।
ये चीज़ें क्या होती हैं कि हम अपने लोगों को खुद नाकाम कर देते हैं।
जी।
तो कामयाब
और ये चीजें सोशल मीडिया पे बहुत ज्यादा चलती हैं, जिससे हाँ बिल्कुल।
हम अपने लोगों को खुद बर्बाद करते हैं, जो सच बात है।
islam की बात तो फॉलो नहीं, नहीं किया कि जो मुसलमान है वो आपस में भाई भाई हैं, तो इस चीज को लोग फॉलो नहीं करते हैं।
बिल्कुल नहीं करते।
हम्म।
क्यों? क्योंकि हम में कंपटीशन है ना, सगे भाई एक दूसरे के साथ मुखलिस नहीं है।
सही। बिल्कुल।
और रिश्तों की जहाँ पे मैं बात करूँगी ना, इस दौर में आपके पेरेंट्स अगर आपके सगे हैं ना तो बस यही आपके सगे हैं, आपके कोई सगे नहीं है।
जी। हम्म।
मैं श्योरिटी के साथ कह रही हूँ कि अगर आपके पेरेंट्स आपके सगे हैं, आपके साथ वफादार हैं, आप अपने पेरेंट्स के साथ वफादार हैं, तो इसके बाद आपका कोई रिश्ता नहीं है जो आपके साथ वफादार होगा। क्यों?
हम्म।
क्योंकि देखिए, अगर हम भाई बहन की बात करते हैं ना, भाई बहन तो ऑलरेडी वालिदैन की ज़िंदगी में भी लड़ते हैं, बट वालिदैन के बाद हम किसी और के लिए लड़ते हैं कि हम अपनी औलादों के लिए लड़ रहे हैं, हम अपने रिलेशनशिप्स के लिए लड़ रहे हैं, मतलब वाइफ एंड हस्बैंड के रिलेशनशिप्स के लिए एक दूसरे सगे बहन भाई लड़ रहे हैं, जायदाद के लिए लड़ रहे हैं, या भाई के बच्चे ऐसे हैं तो मेरे बच्चे ऐसे क्यों नहीं हैं, उसके बच्चे ऐसे हैं तो वो मुझे तवज्जो क्यों नहीं दे रहा है, वो अपनी वाइफ पे तवज्जो दे रहा है, वो शौहर के, वो यानी बहन कहेगी कि वो अपनी बीवी पे तवज्जो दे रहा है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
ये चीज़ें जो है ना ज़्यादा टाइम तक मुखलिसी नहीं रखती।
हम्म। हम्म।
सगे रिश्ते माँ बाप का है, माँ बाप के बाद आपका कोई रिश्ता नहीं है। फिर आप जो है ना बस आपकी रेस है दुनिया में, बहन भाइयों की भी रेस है।
बिल्कुल। तो ये जो अ, जड़ है ये कहाँ से स्टार्ट होती है जो आपस में लोग दुश्मनी कर बैठते हैं और जो इतना हसद, बुग़्ज़ और कीना दिल में लिए होते हैं?
islam में हुक्म है कि औलाद का हिस्सा दुनिया ज़िंदगी में ही अदा कर दो, ठीक है।
हम्म।
तो वालदैन अक्सर ज़िंदगी में अदा नहीं करते, उनके अंदर क्या होता है, वसीयत कर दो।
जी। मतलब जिंदगी में वसीयत कर दो।
तो ज़िंदगी में क्या होता है कि आप कहते हैं कि मेरी ज़िंदगी तक तुम लोग जो है मिलजुल के रहना, भले तुम लोग मेरे बाद जो करना हो करो।
जी।
मतलब आपने एक तो उनको ट्रैक दिखा दिया कि तुम लोग मेरे बाद लड़ लेना, हिसाब किताब आपने नहीं किया।
बिल्कुल। लड़ना।
शरीयत का हुक्म है कि आप ज़िंदगी में हिसाब किताब कर दें और जिनका बराबर का हुकूक है उनको बराबर का अदा करें, जो बेटी का हुकूक है वो बेटी को अदा करें, क्योंकि हम हमारे माशरे में
बिल्कुल ऐसा ही है। हम्म। अच्छा, कुछ फैमिलीज भी देखी हैं मैंने ऐसी कि जहाँ पे ये चीज़ बहुत आम है
जैसे कि
कि अ, मतलब अ, जिंदगी में फैसला नहीं करना है, अगर बहन भाई हैं आपस में, जायदाद का मसला है, वो जायदाद डिस्ट्रीब्यूट होनी है तो फैसला नहीं करते।
देखें, आपको मैं एक बात कह दूं, आप कितनी भी अपनी औलाद से मोहब्बत कर लें, अगर आपने शरीयत ने कह दिया ना कि आपने ज़िंदगी में उनका हक अदा करना है, तो अगर आपने नहीं किया, उसके बाद वो लड़ते हैं तो सारा ज़िम्मेदार आपको अल्लाह आपको ही ठहराएगा, क्योंकि आप शरीयत फॉलो करके दुनिया से नहीं गए।
हम्म। बिल्कुल ऐसी है।
ये सब बातें बेकार हैं कि आपके बाद औलाद के दरमियान मोहब्बत रहेगी, नहीं रहती, नहीं रहती, ये सब बेकार की बातें हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल ऐसी।
क्यों? क्योंकि वो एक उनको भी तो अपनी आ, क्या कहते हैं लाइफ को देखना है ना।
हम्म।
कमाया उन्होंने कुछ भी नहीं है, जो बाप ने कमाया वो उस पर रह रहे हैं, बट हक वो ऐसे मांगेंगे कि जैसे सबसे बड़ी मेहनत करके उन्होंने लगाई है।
हम्म। हम्म।
तो ये चीज़ें जो है ना नफ्सा नफ्सी का आलम है, तो आप ज़िंदगी में उसको अदा करें, आप इतने जल्दी उसको अदा करें।
बिल्कुल।
मैं अपने वालिद साहब को अप्रिशिएट करती हूँ इस बात को कि मेरे मेरे दादा की मेरे दादा का जो कुछ भी था ना, उनको उनकी ज़िंदगी में कर दिया, अदा कर दिया।
हम्म। हम्म। बिल
मेरे दादा दादी की कोई जायदाद, कोई चीज़ ऐसी नहीं थी जिस पे मेरे ददियाल वाले या मेरे ख़ानदान वाले लड़ें।
हम्म।
और माशाल्लाह जिसको जो करना था वो अपनी लाइफ में खुश है।
बिल्कुल।
तो ये बेहतरीन फ़ैसले हैं और ये मैंने अपने बड़ों में देखी है।
हम्म।
और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह के मेरे वालिद साहब का आज भी माइंडसेट ऐसा है, हम तीन बहन भाई हैं, बट हमारे लिए उन्होंने कोई ऐसा रास्ता नहीं रखा हुआ कि हम आने वाले वक्तों में लड़ेंगे।
हम्म।
हाँ, अगर हम लड़े तो वो अपने तौर तरीकों पे, अपने वजहों से लड़ेंगे, बट माँ बाप की वजह से हम कभी नहीं लड़ेंगे।
हम्म। बिल्कुल। अच्छा, कुछ घरानों में ऐसा भी होता है कि पेरेंट्स जो होते हैं वो बहुत मेहनत और स्ट्रगल करने के बाद जो एक मुकाम पे पहुंचते हैं, लेकिन फिर वहाँ पे उनके अपने बहन भाई होते हैं जिनके लिए वो बहुत ज़्यादा मतलब सपोर्टिव बनते हैं, और फिर एट the and वो बहन भाई उनकी औलाद को सपोर्ट नहीं कर पाते हैं। तो फिर ये होता है कि जो औलाद होती है वो इस चीज़ का निशाना बन रही होती है, मुश्किलात उसको सहनी पड़ती हैं। तो ऐसे पेरेंट्स के लिए आप क्या कहेंगे कि वो बहन भाई तो सेट हैं लेकिन उनकी औलाद मुश्किल में?
देखें, ये जो है ना बहुत अच्छा सवाल है, ये बहुत जो नाजरीन देख रहे हैं ना उनको ये बात मेरी गौर से सुननी चाहिए कि जब आपकी शादी हुई ना, आपकी शादी हुई,
जी। हम्म। अच्छा, ब्रेक का टाइम हो गया, यहीं से कंटिन्यू करते हैं। नाज़रीन, ब्रेक का टाइम हो गया, मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। Welcome back नाज़रीन, तो चलते हैं अपने प्रोग्राम की तरफ। जी आयशा, आप क्या कह रही थी?
हाँ, इस जो मैं ये जवाब है ना इसको अगर नाजरीन सुन रहे हैं तो वो बहुत तवज्जो के साथ सुने कि आपकी शादी हो गई, ठीक है, आपकी औलाद हो गई, आपका अव्वल हक आपकी औलाद पर है, ठीक है।
हम्म। हम्म। जी। बिल्कुल ऐसी।
आप जब तक शादी ना करें, जब तक अगर आपके ऊपर बहन भाई की जिम्मेदारी है ना तो आप इनको स्टेबल करें।
हम्म। हम्म। जी।
आपके जो बहन भाई हैं आप उनको स्टेबल करें। हाँ, वो अगर स्टेबल हो गए आप वहां से किनारा कशी करें।
हम्म।
आप पे हक आ गया आपकी बीवी पे, बीवी पे आ गया शौहर पे, अब वो दोनों मियाँ बीवी का आ गया औलाद पे।
हम्म।
आप औलाद के लिए नहीं कर रहे, आप बीवी के लिए नहीं कर रहे, आप दूसरों लोगों के लिए कर रहे हैं, तो वो
हम्म। आपकी औलाद को क्या मिला?
क्या मैं गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि वो आपकी औलाद के लिए करेंगे?
बिल्कुल नहीं करते।
नहीं करेंगे, नहीं करेंगे। आप अपनी औलाद के लिए करें, आप अपने बीवी बच्चों के लिए करें, आप अपने शौहर के लिए करें।
हम्म। बिल्कुल।
आपका हक आप बहन भाइयों पर तब तक है जब तक आप लोग मैरिड नहीं हैं।
हम्म।
बहन भाइयों को एक दूसरे की लाइफ ख़राब करने का कोई राइट नहीं है। बहन भाइयों को एक दूसरे की ज़ाती ज़िंदगी पे बात करने का कोई राइट नहीं है।
हम्म।
बहन भाइयों को औलाद, भाई की औलाद हो या बहन की औलाद हो, उनके ऊपर किसी किस्म की गलत बात करने का राइट नहीं है।
हम्म।
एक भाई की अगर औलाद है, एक भाई की फैमिली है, तो वो सारा राइट वो सिर्फ उसी बाप के ऊपर जाता है जिसकी वो फैमिली है।
हम्म। बिल्कुल ऐसी।
तो फैसले करने का हक भी किसको है? उसी बाप को है।
हम्म।
हाँ, अगर वो बाप दुनिया से चला गया या माँ दुनिया से चली गई और वो बच्चे नाबालिग हैं, तो आपके बड़े आपका फैसला कर सकते हैं, बट अगर वो बालिग हो गए तो उसका फैसला वो बच्चे आपस में खुद करेंगे, वो अपनी पर्सनल लाइफ का फैसला खुद करेंगे।
हम्म। हम्म।
नाबालिग बच्चे हैं तो काइंड।
अच्छा, यहाँ पे मैं आपकी बात में एडिट करूंगी। आप जैसे बोले कि बच्चे नाबालिग हैं और वो फैसला अ, मतलब नहीं ले सकते हैं। यहाँ पे कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो कि गलत फैसला करते हैं, वहाँ पे भी अपना फायदा देख रहे होते हैं।
बिल्कुल, इसी को तो मैं कह रही हूँ कि जब तक वो बच्चे नाबालिग हैं आप उनके हक में फैसले नहीं कर सकते।
हम्म। हम्म।
किस तरह के कि अगर वो बच्चों के ऊपर कोई जायदाद है तो आप उसका बंटवारा नहीं करेंगे, वो बच्चों की आप शादी नहीं करेंगे, वो बच्चे आप किसी को नहीं देंगे।
हम्म।
वो बच्चे जब बालिग हो जाएं आप उनके राइट्स उनके हैंड ओवर कर दें कि भाई अगर तुम्हारे ये वालदैन की जायदाद है तो ये तुम्हारे हैंड ओवर कर दी गई, ये तुम्हारे हकूक हैं, ये तुम्हारे हैंड ओवर कर दिए गए, तुम बालिग हो, तुम शादी करो, तुम्हारे राइट्स हैं।
लेकिन आयशा, आपको लगता है ऐसा कि हमारे माशरे में लोग ये हमारी अगर बातें सुन भी लेंगे तो उसको फॉलो करेंगे,
फॉलो करनी चाहिए। अगर वो ना करेंगे ना,
या सिस्टम हमारा ऐसा होना चाहिए?
सिस्टम हम खुद बनाते हैं, सही है। आपके वालदैन को आपका राइट है आपकी ज़ाती ज़िंदगी का फ़ैसला करने का, तीसरा कोई ज़िम्मेदार नहीं है आपकी ज़ाती ज़िंदगी पे फ़ैसला करने का।
हम्म।
क्यों? क्या आपके साथ कोई ट्रेजेडी होगी, आपका चचा, मामा, फुप्पो, खाला कोई आके आपके सर पे हाथ रखेगा?
बिल्कुल, सगे बहन भाई देख नहीं पाते।
आपके सही है, आपके घर में एक वक्त खाना होगा, दूसरे वक्त नहीं हुआ, कोई आएगा?
जी बिल्कुल।
नहीं आएगा। इसी तरह माँ बाप हयात होंगे ना, उनके पास अगर चवन्नी भी होगी तो वो बोलेंगे बेटा चवन्नी है तुम रख लो, हम्म लेकिन अगर दूसरा होगा वो नहीं आएगा, कब कभी नहीं करेगा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो आपकी ज़ाती ज़िंदगी के फैसले आपके वालदैन के अलावा किसी को करने का राइट नहीं है।
हम्म।
आप बालिग हो गए, आपके वालदैन नहीं है, आप अपना फैसला खुद करें।
हम्म।
अच्छा करें तो अल्हम्दुलिल्लाह, गलत हो गया तो कोई मलाल नहीं होगा कि मेरी ज़िंदगी इसकी वजह से बर्बाद हुई है।
सही। अच्छा, यहाँ पे मैं एक और बात।
और मैं सीरियसली एक बात और कहूँगी कि मैं ऐसे लोगों को सख्त नापसंद करती हूँ जो नाहक अपना राइट लाके किसी की ज़ाती ज़िंदगी के फैसले करते हैं।
हम्म। अच्छा, यहाँ पर मैं एक बात कहना चाहूँगी कि अ, मर्द जो होता है वो उसको अल्लाह ताला ने कमाने के ऊपर रखा है कि वो कमाता है, स्ट्रगल करता है, मेहनत करता है, अपनी बीवी बच्चों के लिए करता है। फिर यही बात आती है उसके जो बहन भाई होते हैं, मतलब एक मर्द की बात कर रही हूँ, उसके बहन भाई होते हैं जो मतलब अ, दिखावे के तौर पे बड़ा बोलते हैं कि हम मोहब्बत करते हैं और फिर उसको घेर लेते हैं। अब अगर मर्द मेहनत करके आ रहा है, फॉर एग्जाम्पल उसको अपनी फैमिली को देखने का टाइम नहीं मिल रहा है, तो यहाँ पर एक औरत का क्या किरदार होना चाहिए?
अव्वल हक तो उसका उसकी बीवी पे।
हम्म।
क्यों? क्योंकि वो बीवी किसके पास जाएगी अपने राइट्स लेने?
हम्म।
मतलब औरत को उस टाइम पे एक मतलब लाशऊर औरत हो।
बाप से बड़ा लाशऊर, देखिए बाप से बड़ा मुकाम किसका है? शौहर का है ना, सही है।
हम्म।
तो शौहर के लिए वो लाई गई है,
बिल्कुल।
वो जो है ना शौहर का इंतजार कर रही है, और वो अगर कोई चीज ला रहा है और वो कह रहा है कि मैं सबके लिए लाया हूँ अपनी खुशी से, तो वो बात अलग है।
हम्म। हम्म।
पर अगर वो अपनी बीवी के लिए लाया है तो हमारा उस पर कोई किरदार नहीं है, हमारी कोई नज़र उसके माल पे नहीं होनी चाहिए अगर वो बीवी के लिए लाया है।
हम्म। सही। हम्म।
हाँ, अगर वो बीवी के हाथ से दे, मैं अगर अपने वालिद साहब की मिसाल दूँ ना आप लोगों को, बहुत बड़ी खूबसूरत मिसाल है मेरे वालिद साहब की, कि उन्होंने जब हम जॉइंट फैमिली में रहते थे ना, तो मेरे वालिद साहब सबके लिए लाते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
मेरी जब तक फुप्पियाँ कुंवारी थी ना, तो मेरी वालदा के साथ मेरी फुप्पियों के लिए भी कपड़े आया करते थे, सही है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
इसे क्या कहते हैं? मियाना रवी।
हम्म।
आपने अदल किया, ठीक है। आप अगर कुछ खाने के लिए मेरी वालदा के लिए ला रहे हैं तो मेरी वालदा के साथ साथ मेरे ददियाल वालों का हिस्सा भी है।
हम्म।
मैंने कभी भी अपने वालिद को ये करते हुए नहीं देखा कि उन्होंने कुछ छुपा के लाके मेरी वालदा के हाथ में रखा हो।
हम्म।
ये मैं बहुत, ये चीज़ मैंने सीखी भी है और मेरे भाइयों को भी ये चीज़ सीखनी चाहिए। इससे क्या होता है कि ना इत्तेफाकी नहीं होगी, ना इत्तेफाकी कैसे नहीं होगी कि वो मैं अपनी भाभी से इरिटेट नहीं होगी, वो मुझसे इरिटेट नहीं होगी, बैलेंस रहेंगे रिश्ते।
हम्म। हम्म।
आप जॉइंट फैमिली में ना तो आप बैलेंस रख के चलें। और यहाँ पे लड़की को भी समझना चाहिए कि जब आप जॉइंट फैमिली में रह रही हैं ना तो आप बैलेंस करें, शौहर को आप जो है ना मजबूर नहीं करें कि उसकी भी रैपो पे बात आए, क्योंकि जॉइंट फैमिली में बैलेंस होना मस्ट है।
अच्छा, बिल्कुल। हम्म। आयशा, मैं आपसे यहाँ पर अ, सवाल करूंगी कि हम अपनी कौम के नाम यानी कि पाकिस्तान से हमारी पहचान है, तो आपको क्या लगता है कि हमें एक शहरी होने के नाते इस कौम के लिए क्या करना चाहिए?
हमें इस कौम के लिए ना सबसे पहले तो मुखलिस होना चाहिए अपनी मट्टी से, और अपनी मट्टी से मुखलिस होने के लिए ना हमें उन ममालिक की तरफ देखना चाहिए कि जिन्होंने अपनी कौम की कदर नहीं करी तो आज उनके ऊपर गैर मुस्लिम किस तरह मुसल्लत हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
ठीक है, आप दुनिया के किसी भी ख़ित्ते में जाते हैं, आपका पासपोर्ट आपकी शनाख्त करवाता है, ठीक है।
बिल्कुल।
आपसे पूछते हैं वेयर are you from, तो आप कहते हैं ना I am from Pakistan, तो आपकी शख्सियत क्या है?
बिल्कुल ऐसे ही।
पाकिस्तान है। आप पाकिस्तान के नाम से पहचाने जा रहे हैं। अगर आप अपने मुल्क को ही मट्टी में मिला देंगे, आप अपने मुल्क को ही धमाके करके, आप अपने मुल्क को ही रिश्वत से, आप अपने मुल्क को ही हराम से तबाह कर दें, कर दें, अगर आपकी ख्वाहिश आप कर दें, तो इस मुल्क का खरबपति भी, ट्रिलियंस वाला शख्स भी जो होगा ना, अगर उसके नाम के साथ उसका मुल्क का नाम नहीं होगा, उसकी कोई रेपुटेशन नहीं होगी।
हम्म। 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 बिल्कुल ऐसे ही। ठीक है।
तो सबसे पहले अगर आप अपने मुल्क के लिए ना अपने नाम से पहचाने जाएंगे, तो अपने मुल्क के लिए मुखलिस होना लाज़मी है।
हम्म। हम्म। और क्या खिदमत अंजाम देनी चाहिए?
खिदमत देखें आप पे सबसे पहले आती है अल्लाह और उसके रसूल की, सही है कि आप अल्लाह के लिए इबादत करें, उसको हक मानें, ठीक है, उसके साथ किसी को शरीक नहीं करें, आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई सुन्नतों पे अमल करें, ठीक है, मखसूस सुन्नतें ना पकड़ लें कि तुम पे पर्दा आयद है, या मखसूस सुन्नतें ना पकड़ लें कि चार शादियाँ जायज़ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
सुन्नतें बहुत हैं जो आपको ज़िंदगी के तौर तरीके बता रही हैं।
हम्म।
उसके बाद आप पे आते हैं आपके वालिदैन, आप वालिदैन का हक हलाल करें। आप पे आती है फिर अपने घर वालों की रिस्पॉन्सिबिलिटी, सही है। अब रिस्पॉन्सिबिलिटी में चाहे वो मियाँ बीवी हो गए, बच्चे हो गए, आप उनका हक हलाल कर दें। उसके बाद आप पे जिम्मेदारी आती है नेशन की। नेशन की किस तरह के आप जिस जगह पे काम कर रहे हैं वो इस खित्ते पर है, इस सरजमीन पर है, वो इदारा इस सरजमीन पर है, आप उस इदारे के साथ मुखलिस हो जाएं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
आपको नहीं कहा कि आप झंडा लेके खड़े हो जाएं कि मैं बहुत पैट्रियाटिक हूँ।
हम्म। बिल्कुल।
आप मुखलिस हो जाएं उस इदारे के साथ जो आप घर से निकलने के बाद जहाँ से आपको इज्जत मिलती है, बरकत मिलती है, कमाई मिलती है, मतलब उसके साथ आप वहाँ के मालिक के साथ, वहाँ के काम करने वालों के साथ, वहाँ के प्योन के साथ आपका बिहेवियर कैसा है, आपकी मुखलिसी कैसी है, ये आपकी मुल्क के साथ वफादारी।
ऑनेस्टी होनी चाहिए। हम्म।
अगर हम सब अपने इदारों के साथ मुखलिस हो जाए ना, तो ये इदारे से मुल्क चलता है और इदारों से ही मुल्क का नाम रोशन होता है।
हम्म।
तो हमें ज़रूरी नहीं है कि झंडा लेके रैली निकालें या बड़े बड़े जलसे करें या बड़े बड़े स्पीकर्स लगा के बड़े बड़े बयानात दें।
हम्म। हम्म।
आप अपने इदारे के साथ मुखलिस हो जाएं, इदारों से नाम चलता है पाकिस्तान का।
हम्म।
ये है अपने नेशन के लिए सही काम करना।
बिल्कुल। आयशा, मुझे ये बताइए कि हमारी आदत होती है कि हम अच्छाई को छुपाकर पहले बुराई को मतलब ज़्यादा फौकियत देते हैं। यहाँ पर एग्जाम्पल मैं ये दूंगी कि अगर कोई नमाज़ पढ़ रहा है ना तो उसको देख के गुजर जाएंगे, इग्नोर कर देंगे, मतलब तारीफ भी नहीं करते। लेकिन अगर कोई बुराई कर रहा होगा तो वो फिर दस जगह पर ढंडोरा पीटते हैं। तो ऐसे लोगों के बारे में क्या कहेंगी आप?
आपने कहा नमाज देख के गुजर जाते हैं, मैंने ऐसे लोगों को देखा है कि वो बैठ के नमाज देख रहे होते हैं कि क्या इनका सजदा सही है, क्या इनकी आ, क्या ये जो है शियाओं वाली नमाज तो नहीं पढ़ रहे, क्या ये देवबंद वाली नमाज तो नहीं पढ़ रहे।
हम्म। <laughs> बिल्कुल।
एक नमाज के ऊपर तो सौ फिरकों की बातें होती हैं और आप बात कर रहे हैं कि वो बुराई को, यार आप तो कुरान पढ़ रहे हैं तो उसमें आपका तलफ़्फ़ुज़ देखते हैं कि आप तलफ़्फ़ुज़ किस तरीके का है, तो आपकी तो अच्छाई आप अल्लाह के रास्ते में भी करें तो वो कबूल नहीं होगी बंदे की नज़र में।
हम्म। हम्म। हम्म।
और नेकी जो है वो आपकी दुनिया में नहीं पहचानी जाएगी। जो हक नेकी है ना, उसका सिला आपको कभी दुनिया में नहीं मिलेगा, वो अल्लाह की बारगाह में चली जाती है, वो अल्लाह ताला अपने पास महफूज कर लेता है।
बिल्कुल ऐसे ही। हम्म।
क्योंकि बड़ी खूबसूरत नेकियां जो होंगी ना दुनिया की, वो अल्लाह खुद बताना पसंद करेगा।
हम्म।
हाँ, दुनिया में अगर आप कोई अच्छाई कर रहे हैं और उसका सिला आपको बुराई की सूरत में मिलता है, तो ये कहा जाता है कि ये हकीकत है कि आपकी नेकी अल्लाह की बारगाह में कबूल हो गई।
हम्म।
तो बुराई जो है वो, ये दुनिया तो बुराई ही है।
हम्म।
आप कितना भी अच्छा कर लें, आप एक्सपेक्टेशंस छोड़ दें, किसी को खुश मत करने की कोशिश करें, आप खुद खुश रहें।
हम्म। बिल्कुल ऐसे ही।
आप खुश रहेंगे, बंदे परेशान रहेंगे, यार ये कैसे खुश है, ये हो ही नहीं सकता, ये कैसे खुश है, मैं नहीं मानने के लिए तैयार।
हम्म। हम्म।
वो आपकी लाइफ में जो है ना जान लगा के इंटरफेयर करेंगे, बट आप जो है खुश रहें, आप अपने लिए खुश रहें, आप अपनी ज़ाती ज़िंदगी को आगे बढ़ाने की कोशिश करें, दूसरे की ज़ाती ज़िंदगी पे दखल ना दें, आप कामयाब हैं।
हम्म। हम्म।
तो मेरा मशवरा यही है कि कोई अगर आपके ऊपर बुराई देखता है, इग्नोर कर, बस।
हम्म। अगर कोई बुराई कर रहा है तो ऐसे लोगों की काउंसलिंग करने के लिए, उन्हें समझाने के लिए क्या तरीका इख्तियार करना चाहिए?
आप देखें, काउंसलिंग जो होती है ना,
कुछ लोग जो हैं वो सामने ही उनकी मतलब बेइज्जती कर देते हैं, जो और बुराई में इजाफा ही होता है, तो किस तरह की जाए?
अल्लाह माफ़ करे, ऐसे लोग जो होते हैं ना, बर्दाश्त लायक नहीं होते।
हम्म। बिल्कुल ऐसे ही।
क्यों? क्योंकि आप किसी महफिल में जाते हो, आप कभी भी नहीं चाहोगे आपकी तौहीन हो, ठीक है, आप कभी भी नहीं चाहोगे आपकी पर्सनल लाइफ को डिस्कस किया जाए दस लोगों के सामने।
हम्म। हम्म।
ये पता है हर इंसान की अपनी इज्जत है, और कभी भी किसी इंसान की इज्जत को ना ख़राब किया जाए, ख़ास तौर पे भरी महफिल पे। islam भी कहता है पर्दा पोशी रखें, किसी के ऊपर तोहमत ना लगाएं।
हम्म।
तोहमत लगाने वाले की तो सज़ा भी बड़ी सख्त तरीन है।
हम्म। बिल्कुल।
तो महफिलों में लोगों को ना ज़लील किया जाए, क्योंकि ये कहते हैं ना, वो बंदा खुशी से आता है, तैयार होकर आता है।
बिल्कुल।
अक्सर लोग महफिलों में क्यों जाते हैं, वो उनका माइंडसेट होता है यार छोड़, आज सारा दिन की थकन है, चार लोगों से मिलेंगे, बातें होंगी, मज़ा आएगा, डिस्कशन होगा, खाना पीना होगा, गपशप होगी।
हम्म। हम्म। बिल-
पर वहाँ पे अगर ऐसे लोग आ जाएं जो सिर्फ मखसूस आपको टारगेट करने के लिए आए हुए हों, तो आपके दिल पे क्या गुजरेगी।
बिल्कुल। हम्म।
तो मेरा मैं कहती हूँ कि किसी की दिल आज़ारी नहीं करनी चाहिए, दिल नहीं दुखाना चाहिए, क्योंकि एक इंसान इज्जत की खातिर जो है ना सब कुछ करने के लिए तैयार होता है। तो वो अगर इज्जत अच्छे तरी अच्छे तरीके से अच्छे रास्तों पे चला रहा है ना अपनी, तो उसको अच्छे रास्तों पे ही रखें, उसको मजबूर ना करें कि वो गलत रास्ते पे आ जाए।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। यहाँ पे मैं एक एग्जाम्पल जो है वो बताना चाहूँगी कि मतलब बहुत अजीम हस्तियाँ जो हमारे दरमियान से गुजरी हैं, तो एक आदमी होता है जो वज़ू कर रहा होता है, गलत कर रहा होता है, तो वहाँ पर जो है वो आ, मतलब इमाम हसन जो होते हैं वो वहाँ पर होते हैं, बहुत उनकी कम उम्र होती है, लेकिन वो वहाँ पे उस आदमी को जो है ना टोकते नहीं है, बल्कि उसके सामने खुद वज़ू सही करना शुरू कर देते हैं, मतलब अपने अमल से बताते हैं उसको। फिर वो जो गलत वज़ू कर रहा होता है वो सही वज़ू करना शुरू हो जाता है, फिर उसको पता चलता है कि मैं गलती पर था। तो ये तरीका होना चाहिए किसी को समझाने का, किसी को काउंसलिंग करने का।
दीन क्या है? दीन यही है।
आयशा, यहीं से आपकी बात कंटिन्यू करूंगी, ब्रेक का टाइम हो गया। नाज़रीन, ब्रेक का टाइम हो गया है, तो मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। Welcome back नाज़रीन, तो चलते हैं अपने प्रोग्राम की तरफ। जी आयशा, क्या बता रही थी?
हाँ, दीन क्या है? दीन यही है कि जब बच्चा पैदा होता है तो उसको जब बोलना आता है तो उसके आप कान के नीचे रख के नहीं मारते कि बेटा नमाज का वक्त हो गया आ जाओ।
हम्म। बिल्कुल।
आप नमाज पढ़ना शुरू करते हैं तो वो बच्चा क्या करता है, जैसे जैसे आप कर रहे होते हैं वैसे वैसे आप वो बच्चा भी नमाज पढ़ रहा होता है।
हम्म।
अब अल्लाह की बारगाह में वो नमाज भी कबूल हो रही है।
बिल्कुल।
बच्चा कुछ भी नहीं बोल रहा, बच्चा कुछ भी नहीं कर रहा, वो बस वो अपनी माँ को अपने बाप को देख के वो नमाज पढ़ रहा है, पर अल्लाह की बारगाह में उसकी नेकियां कबूल हो रही हैं।
हम्म।
आप, आप, आप अल्लाह देखें कितना मेहरबान है कि कितना बड़ा तवील अरसा आपकी ज़िंदगी का वो ऐसी कबूल कर रहा है।
बिल्कुल, बेशक। बिल्कुल ऐसा ही।
सही है। जब अक्सर लोग कहते हैं सात साल की उम्र में नमाज फ़र्ज़ है, ये सब बात क्या आती है कि आपने बच्चे को शुरू से नमाज की तरफ लाना है।
हम्म। हम्म।
सात साल की उम्र से नहीं लाना, दस साल की ग्यारह साल की उम्र पे ला के नहीं बोलना कि अब पढ़ नमाज वरना मैं तुझे मारूंगा या मारूंगी।
हम्म।
आप जब बच्चा सीख रहा होता है ना तो वहीं से आप उसकी काउंसलिंग करना शुरू कर दें।
हम्म।
आप उसके
कुछ बच्चे देखा देखी भी मस्से घर में कोई बड़े नमाज पढ़ रहे होते तो वो खुद जहाँ नमाज बिछा के खड़े जाते हैं।
हाँ, आप बच्चों को छोटी छोटी नमाज जानिमाज ला के दें, इतनी खूबसूरत उनकी जानिमाज होती है, आप उनको छोटी छोटी तस्बीहें ला बना के दें, आप उनको नमाज की टोपी, आप उनको मतलब उनके अंदर ना मोहब्बत पैदा करें, आप उनको मोहम्मद है, सख्ती से लगाव नहीं पैदा होता।
बिल्कुल। जी। बिल्कुल। हम्म। हम्म, बिल्कुल। सख्ती से लगाव नहीं पैदा होता है। हम्म।
आप उसको ना अजान सिखाएं, सही है, आप उसको तिलावत सिखाएं, आप उसको ना तर्ज खूबसूरत कर करके बोलना सिखाएं, वो खुद ब खुद अट्रैक्ट होगा।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
और जो चीज़ हम बच्चों को शुरू से डालेंगे ना वो बच्चों में आएगी। देखें आप आज के दौर में बच्चे खुद ब खुद टिकटॉक की तरफ नहीं गए, कैसे गए बच्चे?
बिल्कुल।
माँ जो होती थी ना पहले दौर में फ़ोन नहीं होता था, सारा कंसंट्रेट उसका बच्चों के ऊपर होता था।
हम्म। हम्म।
अब माँ कहती है मेरे बच्चे को पूरा फ़ोन चलाना आता है।
हम्म।
बेवकूफ़ औरत, तुमने खुद अपने हाथ से उसको फ़ोन दिया है, वो बच्चा ऐप्स में जाके उसको पता है कि यहाँ से मेरे लिए ये खुल जाएगा तो मैं इसको यही खोलूंगा, मुझे ये खुल जाएगा तो यही खोलूंगा।
प्राउड होके बोली। हम्म। हाँ, बिल्कुल।
तुम्हारा कोई कमाल नहीं है, तुम्हारे बच्चे का कोई कमाल नहीं है कि वो आसमान से एंड्रॉयड या आईफोन चलाना सीख कर आया है।
हम्म।
वो तुमने खुद उसके हाथ में वो चीज़ दी है, तुमने अपनी परवरिश के दौरान उसको वो चीज़ दी है।
हम्म। बिल्कुल।
अब वो तुम उसकी काउंसलिंग करो या उसके रख के थप्पड़ मारो, वो वही करेगा जो वो सीख चुका है।
हम्म। बल्कि ये भी कहते हैं कि जब औरत मतलब नाइन मंथ की उसकी प्रेगनेंसी होती है तो उस दौरान जो वो अमल करती है वो बच्चे के अंदर आता है। स्टार्टिंग जो कहते हैं ना माँ की परवरिश का मरहला ना मतलब पहले महीने से शुरू हो जाता है।
एक तो देखें जो खून होता है ना, ये आपके अंदर आएगा, जो आपके वालिद साहब होंगे ना, जो जो उनकी तौर तरीके होंगे वो आपके अंदर डाइवर्ट हो जाते हैं, ठीक है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
अब वो रहा माँ के पेट में, तो माँ जो है चाहे वो नमाज पढ़े उस दौरान या तिलावत करे या मूवीज़ देखे या जो भी एक्टिविटी करे, वो कुदरती तौर पे वो बच्चे के अंदर आ रही होती हैं सलाहियतें, सही है।
हम्म। हम्म।
और वो बच्चा वही कहते हैं ना, अभी मैंने बाज़ लोगों को ये सुना कि आप जो देख रहे होते हैं वो वैसी बच्चे के अंदर शबी आ रही होती है।
हम्म, बिल्कुल।
Don't know ये हकीकत है या नहीं है, अल्लाह को मालूम है, लेकिन इतना मुझे इल्म है कि वालदैन जो करेंगे वही बच्चा करेगा।
हम्म।
थर्टी इयर्स जो होते हैं ना, तीस साल की उम्र के बाद जब जो इंसान जो कुछ भी करेगा ना, वो अब अपनी मर्जी से करेगा।
हम्म।
मेच्योर एज में जो कुछ भी करेगा वो अपनी मर्जी से करेगा, इमेच्योरिटी में जो कुछ करेगा वो अपने वालदैन को सीख के करेगा। अब वालदैन का राइट है उस टाइम पे कि जितनी अच्छी बेहतर उसकी तरबियत कर सकते हैं, जितनी बेहतर उसकी काउंसलिंग कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
देखिए माँ का रोल जो है ना, माँ का किरदार अव्वल दर्सगाह है, तो वो तवज्जो दे।
बिल्कुल।
मैं प्रोफेशनल लड़की हूँ, ठीक है, मेरी एक प्रोफेशनल लाइफ है, आपकी प्रोफेशनल लाइफ है।
हम्म।
अगर हम अपने बच्चों को तवज्जो नहीं दें तो हमारा तो औरत होने पे ही लानत है,
बिल्कुल।
सही है।
ऐसे
लड़की, अभी मैं जैसे कम उम्र हूँ, लड़की हूँ, जो भी हूँ, आने वाले मुस्तकबिल में जो राइट्स मुझे दे दिए गए हैं, जो अल्लाह ताला की तरफ से जो मुझे हुक्म जारी हो चुका है, मैं अगर उसको छोड़ दूँ अपनी खुशी के लिए, मैं अपनी खुशी के लिए इस दुनिया में नहीं आई हूँ, मैं अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के लिए दुनिया में लाई गई हूँ।
हम्म। हम्म।
मुझे अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को पूरा करना है, मुझे अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को उठाना है।
हम्म।
और मैं अगर अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को ना उठाऊं तो मैं क्या चीज़ को खुशी दे रही हूँ अपनी?
हम्म।
मेरे बच्चे बिगड़ गए, दुनिया मुझे कोस रही है, ये मेरी खुशी है।
हम्म।
मैं अपने बच्चों को कुछ भी ना सिखा सकी और दुनिया मुझे बोल रही है इसके बच्चों को देखो नाकारा है, ये मेरी खुशी है।
हम्म।
थोड़ी सी प्रोफेशनल लाइफ के लिए ना पर्सनल लाइफ को कभी भी बर्बाद ना करें।
हम्म।
तो ये काउंसलिंग जो है ना, जो राइट्स हमें दिए हैं कि हाँ वो बच्चे मेच्योर हो गए, फिर आप वापस अपनी प्रोफेशनल लाइफ की तरफ आ जाएं, या अगर आपके बच्चे, आप इतना, आप इतने माशाल्लाह से स्टेबल हैं, इतने माशाल्लाह से स्ट्रांग हैं कि आप पर्सनल प्रोफेशनल लाइफ को लेके चल सकते हो, तो बहुत ज़बरदस्त है।
हम्म।
यहाँ पे तो मैं कहूँगी कि प्राउड की बात है कि आप पर्सनल लाइफ के साथ साथ प्रोफेशनल लाइफ भी देखिए, आपके बच्चे डिस्टर्ब ना हो, आपकी पूरी नस्ल डिस्टर्ब ना हो आने वाली।
हम्म।
तो ये चीज़ें जो हैं बहुत मैटर करती हैं माशरे के लिए।
हम्म। आयशा, कुछ घरानों में ऐसा भी होता है जहाँ पे अ, मैं सिंपल वर्ड में कहूँगी जॉइंट फैमिली सिस्टम होता है। तो अगर माँ बच्चे की परवरिश में बच्चे को रोकती है, टोकती है, ज़ाहिर सी बात है माँ है वो बच्चे को हर अच्छी बुरी चीज़ बताएगी। लेकिन जो उनसे बड़े मतलब अ, उनकी फैमिली में चचा, ताया, फुप्पो, दादा दादी वगैरह जो होते हैं, वो माँ के अगेंस्ट जाते हैं। मतलब ये कि अगर माँ ने बच्चे को डांटा है या मारा है, उसकी मतलब उसको छोटी मोटी पनिश देने के लिए, तो वो फ़ौरन से बोलते हैं ये गलत किया, बच्चे के सामने उस माँ को गलत करार दे रहे होते हैं। तो ऐसे बड़े लोगों को जो बुजुर्ग होते हैं, फैमिली मेंबर्स को क्या कहना चाहेंगी आप?
वो सारे के सारे गलत हैं।
हम्म।
वो सारे के सारे क्यों गलत हैं? माँ पे तीन दफा हक है औलाद का, सही है, चौथा हक बाप का है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
अव्वल हक माँ का है, दूसरा हक माँ का है, तीसरा हक माँ का है, चौथा हक बाप का है। कहीं पे नहीं लिखा कि पहला हक दादा दादी का है या पहला हक नाना नानी का है।
हम्म।
माँ अगर कुछ कह दे, माँ ने कह दिया कि ये काम नहीं होगा, तो वो उस औलाद को नहीं करना है।
हम्म।
और उस औलाद के ऊपर किसी का राइट नहीं है। मोहब्बत वो पूरी दें, पर बड़ों को यहाँ पे ये समझना होगा कि माँ ने हुक्म बेटा तुम्हें दिया है तो तुम्हारी माँ को हम समझा देंगे, मानती है तो ठीक है, नहीं मानती तो बेटा तुम्हें माँ की माननी होगी।
हम्म। सही।
क्योंकि ये दादी का, ये जो मेरी दादी थी ना, ये उनके भी अल्फाज यही थे कि तुम्हारी माँ ने जो कह दिया तो बस बात खत्म।
हम्म।
हमारी दादी ने कभी भी अपने रूल्स हम पे लागू नहीं किए।
हम्म। हम्म।
अगर मेरे पेरेंट्स ने जो हमें कह दिया ना, जो मेरे वालिद साहब ने कह दिया, तो उसके आगे किसी की मजाल नहीं है कि वो हमें आगे से कोई कुछ कह सके।
हम्म।
तो मैं मैं यही कहूँगी कि तमाम राइट्स जो हैं माँ के बाद बाप के हैं, और माँ का फ़र्ज़ है कि बाप को हमेशा स्ट्रांग रखे औलाद के आगे,
हम्म। एक दूसरे की रिस्पेक्ट करना सिखाएं।
एक दूसरे की रिस्पेक्ट करना सिखाए।
जी।
अगर माँ मार रही है और आगे से आके लोग रोक रहे हैं तो उनका कोई राइट नहीं है।
हम्म।
अमूमन माँ को सख्ती वैसे करनी चाहिए, बाप को जो है ना दोस्त होना चाहिए।
बिल्कुल ऐसे।
क्यों? क्योंकि रियायत जो है ना औलाद माँ के साथ ही करती है।
हम्म।
क्यों? क्योंकि वो उनको परवाह नहीं होती कि माँ तो कुछ नहीं कहेगी, अब्बा आएंगे तो तभी हम घर जाएंगे।
हम्म।
तो माँ का राइट ज़्यादा है कि माँ की सख्ती ज़्यादा होनी चाहिए, लिहाज नहीं होना चाहिए।
बिल्कुल। अच्छा, मुझे ये बताइए कि अ, मतलब हमारे अक्सर हम ये बात करते हैं, अगर फैशन हो या तालीमी इदारा हो, किसी हॉस्पिटल की जगह, कोई भी प्रोफेशनल जो है वो फील्ड हो, तो वहाँ पर सारे लोगों को ना मतलब एक ही तराजू में तोल देते हैं, सबको एक जैसा ही समझते हैं। तो इन लोगों के बारे में आप क्या कहेंगी?
ये बहुत ज़्यादा ये बात को कॉमन मैं कहूँगी कि अगर कोई लड़की जॉब के लिए जाती है तो सारे ऑफिसेस, एक ऑफिस में अगर हैरेसमेंट हो जाती है तो वो कहते हैं कि पूरा ऑफिस ही बदनाम है।
हम्म। जी।
अब तमाम इदारों को आप बदनाम कह देते हो। आप अगर जैसे आज मैं इस चैनल पे आई हूँ, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खूबसूरत बहुत बेहतरीन यहाँ का एनवायरनमेंट है, आप यहाँ पे काम कर रही हैं, आपने मुझे यहाँ पे तीसरी दफ़ा बुलाया है, मैं बहुत माशाल्लाह इस जगह को अप्रिशिएट करती हूँ, ठीक है, मैं मेरी फैमिली सेटिस्फाई बैठी हुई है घर पे।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। जी बिल्कुल।
अब मुझ पे क्या चीज़ लागू होती है, अल्लाह ना करे अल्लाह ना करे मेरे साथ कोई बात हो जाए तो मैं उस इदारे को ना बोलूं, उस इदारे में किए गए मर्द या औरत के बारे में बात करूं, ठीक है, और उस इदारे को मैं बदनाम ना करूं।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो ये चीज़ें हम पे भी लागू होती हैं कि हम पे हमारे साथ कोई ट्रेजेडी हो जाए, अल्लाह ना करे ऐसा किसी के साथ हो, बट हो भी जाती हैं, और जिनके साथ हो गई हैं तो उनसे गुजारिश है कि काइंडली वो इदारों को बदनाम ना करें, जिसने जो जिसके साथ किया है उसके लिए ये मामला किए जाएं।
जी। हम्म। हम्म। हालत। हाँ। बिल्कुल।
तो अगर हम अपनी सोच को थोड़ा सा एजुकेट करेंगे ना तो ये चीज़ें हमें जो है चेंज लाने में आसानी का बायस बनेंगी।
हम्म। आयशा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि हमारे प्रोग्राम में आप तशरीफ़ लाई और बहुत ज़्यादा मुझे मज़ा आया आपसे गुफ्तगू करके। इंशाअल्लाह ताला फिर आपसे मुलाकात होगी। नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो चुका है। मुझे अपनी मेज़बान सना नूर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।